नमस्कार, हर खबर पंजाब देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं सपना दीपक मद्देशिया। बुलेटिन का आगाज करेंगे। कैबिनेट मंत्री गुरमीत सिंह खुडियां ने कहा कि इस बार पंजाब में भगवंत मान सरकार पराली प्रबंधन पर 500 करोड़ रुपए खर्च करेगी। किसानों को मशीनरी उपलब्ध करवाई जा रही है। इसके अलावा किसानों को जागरूक करने के लिए डीसीएस की ड्यूटी लगा दी गई है। कोशिश रहेगी कि पंजाब में इस बार पराली न जले। पिछली बार पंजाब 50% पराली नहीं जली थी और इस बार 70% का टारगेट लेकर सरकार चल रही है। गुरमीत सिंह खुडियां ने कहा कि 1 तारीख से प्रदेश में झोने की खरीद का सिलसिला शुरू हो जाएगा।
ਬਹੁਤ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਸਾਡੇ ਮੀਡੀਆ ਵਾਲੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਅੱਜ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮੀਟਿੰਗ ਹੈ, ਸਰਦਾਰ ਭਗਵੰਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਹੀ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਕੱਲ ਹਸਪਤਾਲ ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਆਏ ਹੈ। ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬਾਨ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਥੋੜਾ ਰੋਕਿਆ ਵੀ ਸੀ ਕਿ ਅਜੇ ਤੱਕ 2-3 ਦਿਨ ਲਈ ਪੂਰਾ ਹੀ ਆਰਾਮ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ, ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀਆਂ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਸੰਭਾਲਦੇ ਹੋਏ।
और पराली व्यवस्था को लेकर आज अधिकारियों के साथ अहम बैठक हुई। आने वाले दिनों में पराली को लेकर किसानों को जागरूक करने को लेकर चर्चा हुई। सभी डीसी को किसानों को जागरूक करने का आदेश दिया गया। कृषि विभाग किसानों को मशीनरी मुहैया कराएगा, जिसके लिए उन्नत किसान ऐप लॉन्च किया गया है। पंजाब के किसान लगातार जागरूक हो रहे हैं और पराली जलाने की घटनाएं लगातार कम हुई हैं और भी कम होंगी। तो देखिए, पराली को लेकर अब सरकार भी अब अहम सजग हो गई है और जिसके बाद से पराली को लेकर प्रबंधन किए जा रहे हैं और इसी के साथ साथ पराली पर 500 करोड़ रुपए खर्च करने के लिए भी जो है मान सरकार एक पहल करते हुए नजर आएगी। फिलहाल आपको बता दें कि किसानों को जागरूक करने के लिए मान सरकार ने आदेश दे दिया है और इसके लिए एक बैठक की गई। बैठक की तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं, जहां पर यह अहम बैठक की गई, इसमें चर्चा की गई और इसी के साथ साथ कहा गया कि किसानों को जागरूक किया जाए और ताकि पराली को ना जलाए और इसी के लिए पराली को नष्ट करने के लिए अब मान सरकार सजग होती हुई नजर आ रही है। और इसी के साथ साथ एक बड़ा जो है एक तरह से कहें तो एक अलग ही इन्वेस्टमेंट करने की तैयारी कर रही है, जिस पर कि पराली को जलाया ना जा सके।
और इस बीच चंडीगढ़ से एक बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां आपको बता दें कि धान खरीदी व्यवस्था को लेकर बड़ी बैठक होने वाली है। जी हां, मुख्यमंत्री भगवंत मान ने उच्च स्तरीय बैठक बुलाई है। 2 अक्टूबर को यह बैठक होने वाली है, यानी कल का दिन बेहद अहम होने वाला है। सभी जिलों की डीसी बैठक में भाग लेंगे, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सभी शामिल होंगे। ये बड़ी जानकारी चंडीगढ़ से दे रहे हैं, जहां दोपहर 1 बजे मुख्यमंत्री आवास पर यह बैठक होनी है। धान की सरकारी खरीद 2 अक्टूबर से शुरू होगी। तो चंडीगढ़ से ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां पर मुख्यमंत्री भगवंत मान ने उच्च स्तरीय बैठक बुलाई है। कल यानी कि 2 अक्टूबर को यह बैठक होने वाली है और दोपहर 1 बजे मुख्यमंत्री के आवास पर यह बैठक होने वाली है। बता दें कि इससे तमाम तरह के जो है फसल से संबंधित चर्चा होने वाली है। धान खरीदी व्यवस्था को लेकर भी ये बड़ी बैठक मानी जा रही है। इसी के साथ साथ आपको बता दें बेहद अहम और बेहद महत्वपूर्ण बैठक बताई जा रही है। कल यानी कि 2 अक्टूबर को मुख्यमंत्री आवास पर यह बैठक होने वाली है। बताते चले कि धान की खरीद जो है वो 2 अक्टूबर से शुरू होने जा रही है। अब इसके लिए सरकार एकदम से सजग है और इसके लिए अब उच्च स्तरीय भगवंत मान सरकार की तरफ से मीटिंग बुलाई गई है। बेहद जो है अहम मीटिंग भी बताई जा रही है। इसी के साथ साथ आपको बता दें पराली को लेकर भी मुख्यमंत्री भगवंत मान सजग नजर आ रहे हैं और इसके लिए 500 करोड़ रुपए देखिए खर्च भी करने के लिए अब सरकार एक सजगता के साथ आगे आ रही है। लेकिन इस बीच कल यानी कि 2 अक्टूबर को ये उच्च स्तरीय बड़ी बैठक होने वाली है, जिसमें धान खरीदी को लेकर बड़ा फैसला किया जा सकता है। दोपहर 1 बजे मुख्यमंत्री निवास पर यह बैठक होने वाली है और इसी के साथ साथ आपको बताते चले कि जो धान की खरीद है वो 2 अक्टूबर से शुरू होने जा रही है। चंडीगढ़ से ये बड़ी जानकारी आपको बता रहे हैं। और खबर चंडीगढ़ से है, जहां पर प्रताप सिंह बाजवा ने पंचायत चुनाव में नामांकन पत्र दाखिल करने के दौरान आम आदमी पार्टी पर निशाना साधा और कहा कि उम्मीदवारों के सामने आने वाली समस्याओं का समाधान करेंगे। प्रताप सिंह बाजवा ने कहा कि सरपंचों के अधिकारों की दुहाई देना भगवंत मान को बहुत महंगा पड़ेगा।
ਆਪਣੇ ਵਾਅਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਕਾਹਨੂੰਵਾਨ ਸਵੇਰ ਦੇ 10:30 ਵਜੇ ਦਾ ਪਹੁੰਚੇ ਹਾਂ। ਕਾਫੀ ਹੱਦ ਤੱਕ ਪ੍ਰਕਿਰਿਆ ਇੱਥੇ ਚੱਲ ਪਈ ਹੈ। ਬੀਡੀਪੀਓ ਸਾਹਿਬ ਇੱਥੇ ਨੇ, ਕੁਝ ਸੈਕਟਰੀ ਹੈ ਨੇ, ਕੁਝ ਗੈਰ ਹਾਜ਼ਰ ਨੇ। ਜਿਹੜੇ ਗੈਰ ਹਾਜ਼ਰ ਨੇ, ਮੈਂ ਅੱਜ ਹੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਮਿਸ਼ਨ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਘੱਲਣ। ਬਟ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਬੀਡੀਪੀਓ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਜੀ ਕੁਝ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਵੀ ਹੈ ਨੇ ਸੈਕਟਰੀ ਜਿਹੜੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਧਾਰੀਵਾਲ ਮਿਲ ਲੈਣ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਕੁਝ ਪਿੰਡ ਇੱਧਰ ਦੇ ਨੇ, ਕੋਈ ਧਾਰੀਵਾਲ। ਉੱਥੇ ਮੈਂ ਚੈੱਕ ਕਰਾਂਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਸੈਕਟਰੀ ਅਵੇਲੇਬਲ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ ਉਹਦੀ ਬਕਾਇਦਾ ਤੌਰ ਅੱਜ ਹੀ ਕੰਪਲੇਂਟ ਜਿਹੜੀ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕਮਿਸ਼ਨ ਨੂੰ ਕੀਤੀ ਜਾਏਗੀ।
और वहीं पंजाब सरकार अक्टूबर में धान की फसल की खरीद शुरू की है और आज इस जानकारी देते हुए राज्यपाल सिंह बराड़ जिला मंडी अधिकारी श्री मुक्तसर साहिब ने बताया कि जिले की सभी मंडियों में टीमें बनाकर युद्ध स्तर पर खरीदारी की जा रही है। किसानों को मंडी में फसल लाने में कोई परेशानी नहीं होगी और न ही कोई शुल्क मंडी चलने दी जाएगी।
तो देखिए ये तस्वीरें मुक्तसर साहिब से बता रहे हैं, जहां किसानों के लिए पंजाब सरकार की ये नई पहल है, जहां अक्टूबर में धान की खरीद शुरू हो जाएगी। यानी देखिए तारीख भी आ चुका है, 2 अक्टूबर को जो है धान की खरीद शुरू होगी। मंडी में फसल लाने में कोई भी परेशानी नहीं होगी। इसके लिए अब सरकार जो है लगातार पहल करते हुए नजर आ रही है। इस बीच आपको बता दें कि इसके लिए अब जो है भगवंत मान सरकार ने एक बैठक भी बुलाई है। कल यानी कि 2 अक्टूबर को देखिए एक बैठक भी होने वाली है, बेहद महत्वपूर्ण बैठक बुलाई जा रही है और कल 1 बजे दोपहर में मुख्यमंत्री आवास पर बैठक होने वाली है। फसल से संबंधित, धान की खरीद से संबंधित तमाम तरह के फैसले कल लिए जा सकते हैं। तो लगातार भगवंत मान सरकार अब किसानों के लिए एक अच्छी पहल करते हुए नजर आ रही है। पराली के लिए भी देखिए 500 करोड़ रुपए खर्च किया जाएगा और इसी के साथ साथ अधिकारियों को भी मान सरकार ने यह आदेश दे दिया है कि पराली के लिए लोगों को जागरूक करें।
ਝੋਨੇ ਦੀ ਖਰੀਦ ਵੇਚ ਲਈ ਘੋਸ਼ਿਤ ਕੀਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਹਨ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਜੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਮੁੱਢਲੇ ਪ੍ਰਬੰਧਾਂ ਦੀ ਤਾਂ ਬਿਜਲੀ, ਪਾਣੀ, ਛਾਂ, ਸਫਾਈ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਪ੍ਰਬੰਧ ਇਹਨਾਂ ਮਾਰਕੀਟ ਕਮੇਟੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਨ, ਤਾਂ ਜੋ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕਿਸਾਨ ਨੂੰ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਇਸ ਪ੍ਰਤੀ ਕੋਈ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆਪਣੀ ਫਸਲ ਵੇਚਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿੱਕਤ ਨਾ ਆਵੇ। ਜੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਦੀ ਤਾਂ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਸਾਡੇ ਕੋਲੇ ਇੱਥੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਮੁਕਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀਆਂ ਮੰਡੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ 8,94,000 ਮੀਟ੍ਰਿਕ ਟਨ ਝੋਨੇ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਖਰੀਦ ਹੋਈ ਸੀ। ਇਸ ਵਾਰੀ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਉਮੀਦ ਹੈ ਵੀ ਇਸ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਵੱਧ ਕੇ ਹੀ ਮੰਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਮਦ ਹੋਵੇਗੀ ਝੋਨੇ ਦੀ, ਉਸ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਹੀ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰਬੰਧ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਖਰੀਦ ਦੇ ਉਹ ਕੀਤੇ ਜਾ ਰਹੇ।
ਹਜੇ ਤੱਕ ਅੱਜ ਫੇਰ 1 ਵਜੇ ਮੀਟਿੰਗ ਹੈ ਜੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਜੀ ਦੀ, ਜੋ ਫੈਸਲਾ ਹੋਊਗਾ ਉਸ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਅਸੀਂ ਚੱਲਾਂਗੇ। ਪਰ ਜੇ 17 ਝੋਨਾ ਮੰਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਊਗਾ ਮੌਚਰ ਤੇ ਉਹ ਅਸੀਂ ਰੋਕਾਂਗੇ ਨਹੀਂ। ਜਦੋਂ ਇੰਸਪੈਕਟਰ ਭਾਲ ਆਊਗਾ ਤੇ ਉਹਦੀ ਲਿਫਟਿੰਗ ਕਰਾਊਗਾ ਤੇ ਅਸੀਂ ਤੁਲਾਉਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ। ਪਰ ਹਜੇ ਤੱਕ ਜੋ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਵੀ ਸ਼ੈਲਰਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਅਪਲਾਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ।
ਸ਼ੈਲਰ ਨੇ ਅਪਲਾਈ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਕਾਰਨ ਕੀ ਹੈ?
ਉਹਨਾਂ ਸਪੇਸ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਅੱਗੇ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਝੋਨਾ ਰਹੂਗਾ ਸ਼ੈਲਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਪੇਸ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਜਿੰਨਾ ਤੱਕ ਸਪੇਸ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ ਓਨਾ ਚਿਰ ਅਸੀਂ ਐਗਰੀਮੈਂਟ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ।
और भाई मुक्तसर साहिब जिले के गिद्दड़ बाहा विधानसभा क्षेत्र के तहत अबलो कोटले के पास कोठे चिड़िया वाले के सरपंच को चुनने के लिए बोली लगाई गई। बोली की राशि गुरुद्वारा साहिब को देने का निर्णय लिया गया था, जिसमें बड़े बड़े जमींदार एक दूसरे से ऊंचे स्थान पर चढ़कर अपनी आर्थिक शक्ति का प्रदर्शन करते दिखे। वही बोली के अंत तक फैसला 35,50,000 में हुआ।
तो देखिए अब सरपंच को चुनने के लिए बोली लगाई जा रही है। पूंजीपतियों ने देखिए 35 लाख रुपए की बोली लगाई है और ये तस्वीरें हम आपको बता रहे हैं जहां पर सरपंच को चुनने के लिए अब लगातार बोली लगाते हुए ये तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं जहां पर सरपंच के लिए बोली लगाई जा रही है। और देखिए इसकी जो राशि है वो भी तय कर ली गई है। 35 लाख रुपए की देखिए बोली लगाई गई है, यानी कि जो सरपंची दौलत है अब वो देखिए खेल बनता हुआ नजर आ रहा है। और इस बीच सरपंच के लिए अब बोली लगाया जा रहा है कि देखिए जो आज तक नहीं देखने को मिला अब उसकी तस्वीरें और उसकी बानगी अब देखने को मिल रही है और सरपंच के लिए बोली लगाई जा रही है। और देखिए बाकायदा इसके लिए राशि भी अब जो है बोली के अंतर्गत निकाल कर सामने आ रही 35 लाख रुपए की बोली लगाई गई है। तस्वीरें आपको मुख्तसर से दिखा रहे हैं जहां पर सरपंच को चुनने के लिए अब बोली लगाते हुए लोग नजर आ रहे हैं। और वही वर्धमान ग्रुप के चेयरमैन SP Oswal ने साइबर ठगों ने 7 करोड़ रुपए की ठगी की है। ठगी करने वालों ने सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के नाम पर उन्हें गिरफ्तारी और बदनामी का डर दिखाया है। उन्हें प्रॉपर्टी सीलिंग और अरेस्ट करने के फर्जी वारंट भेजे, जिसके बाद उनसे रकम ले ली। जब SP Oswal को ठगी की भनक लगी तो उन्होंने लुधियाना पुलिस को शिकायत दी है। पुलिस ने आरोपियों पर केस दर्ज करते हुए 2 आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। मामले संबंधी जानकारी देते हुए थाना साइबर क्राइम के SHO Jatinder Singh ने बताया कि उनके पास 31 अगस्त को वर्धमान ग्रुप के चेयरमैन SP Oswal की शिकायत आई थी, जिसके बाद आरोपियों को ट्रैस करने के लिए पुलिस की टीम लगा दी गई थी। तो तस्वीरें लुधियाना से दिखा रहे हैं जहां पर आपको बताते चले कि 9 साइबर ठगों ने 7 करोड़ रुपए की ठगी को अंजाम दिया है। और इस बीच ये तस्वीरें दिखा रहे हैं जहां पर पुलिस ने सजगता के साथ कार्रवाई की है और 2 आरोपियों को धर दबोचा है, जिसमें आपको बताते चले कि 9 साइबर ठगों इसमें सम्मिलित है, जिसमें से बताते चले कि कुल 7 करोड़ रुपए की देखिए ये ठगी की गई है। पुलिस देखिए सूचना मिली और पुलिस इस पर सजगता से कार्रवाई करते हुए नजर आई और 2 आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया। और अब आरोपियों से पूछताछ जारी और इसी के साथ साथ ये पता लगाने की भी कोशिश पुलिस लगातार कर रही है कि इस पूरे जो है सरगना में कौन कौन संलिप्त है। तो फिलहाल ये तस्वीरें आपको लुधियाना से दे रहे हैं जहां पर 7 करोड़ की ठगी का मामला सामने आया है, जिसमें पुलिस ने 2 आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया। फिलहाल ये पुलिस के लिए बड़ी सफलता, बड़ी कामयाबी मानी जा रही है, जिसमें 9 साइबर अपराधी शामिल है और इसी के साथ साथ 2 आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। और इसी के साथ साथ ये पता लगाने की कोशिश की जा रही है कि इस तरह की और कितने घटनाओं को अंजाम दिया जा चुका है, क्योंकि 7 करोड़ अपने आप में बेहद ज्यादा राशि होती है। और देखिए इसके मामले में 2 आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया है और इसी के साथ साथ अब जो जब्तीकरण है उसकी भी कार्रवाई शुरू होगी। और इसी के साथ साथ इनके पास क्या कुछ मौजूद है इसकी भी पुलिस सजगता के साथ पूछताछ करती हुई नजर आ रही है। फिलहाल ये लुधियाना से तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं।
ਓਸਵਾਲ ਗਰੁੱਪ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮਾਲਕ ਹੈ ਐਸਪੀ ਓਸਵਾਲ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਸੀ 30 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਐਂ ਕਰਕੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਸਾਈਬਰ ਕ੍ਰਾਈਮ ਦੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਠੱਗੀ ਮਾਰ ਕੇ, ਜਿਹੜਾ ਨਕਲੀ ਸੀਬੀਆਈ ਅਫਸਰ ਬਣ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਠੱਗੀ ਮਾਰੀ ਔਰ ਸਾਡੇ ਅਕਾਊਂਟ 'ਚੋਂ 7 ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ ਦਾ ਟ੍ਰਾਂਸਫਰ ਕਰਾ ਲਿਆ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ 31 ਤਰੀਕ ਨੂੰ 12 ਨੰਬਰ ਮੁਕੱਦਮਾ ਥਾਣਾ ਸਾਈਬਰ ਸੈੱਲ ਲੁਧਿਆਣਾ ਮਾਨਯੋਗ ਸੀਪੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਹੁਕਮ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਉਹ ਮੁਕੱਦਮਾ ਦਰਜ ਕਰ ਲਿਆ ਸੀ, ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਐਸਐਚਓ ਸਾਈਬਰ ਸੈੱਲ ਜਤਿੰਦਰ ਸਿੰਘ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਟੀਮ ਨੇ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮੇਂ-ਸਮੇਂ ਸਿਰ ਅਸੀਂ ਗਾਈਡ ਵੀ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਸਦਕਾ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋ ਦੋਸ਼ੀਆਂ ਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰਨ 'ਚ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋਏ ਹਾਂ, ਜਿਹੜੇ ਦੋਨੋਂ ਦੋਸ਼ੀ ਗੁਹਾਟੀ ਦੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ। ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਅਸੀਂ ਤਕਰੀਬਨ 5 ਕਰੋੜ 25 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਜਿਹੜਾ ਜੋ ਕਿ 7 ਕਰੋੜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਠੱਗੀ ਮਾਰੀ ਸੀ, 5 ਕਰੋੜ 25 ਲੱਖ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਬਰਾਮਦ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ।
और खबर फतेहगढ़ साहब से, जहां पर सरहिंद प्रीतनगर के एक जवान की कपूरथला में ड्यूटी के दौरान मौत हो गई। आपको बता दें कि जब सिपाही का शव बक्से में बंद होकर प्रीतनगर पहुंचा तो परिजनों और रिश्तेदारों का रो रो कर बुरा हाल है। जवान की मौत से शहर में शोक की लहर फैल गई है। वह मृतक 38 वर्षीय जगबीर सिंह चीमा ने बताया जा रहा है कि जो 2004 में सेना में शामिल हुए थे। इस मौके पर पत्रकार से बातचीत करते हुए प्रीतनगर के पार्षद के प्रीतपाल सिंह जस्सी ने बताया कि जगबीर सिंह के अटैक के कारण मौत हुई थी। और वहीं इस मौके पर आम आदमी पार्टी के फतेहगढ़ साहिब विधानसभा क्षेत्र के विधायक एडवोकेट लखवीर सिंह राय ने कहा कि मृतक के परिवार को पंजाब सरकार से जो भी मदद मिल सकती है वे जरूर लें। और खबर बठिंडा से, जहां पर लव मैरिज से खफा साले ने दोस्तों के साथ मिलकर जीजा का कत्ल कर दिया। जहां पुलिस ने कत्ल की जो वारदात है उसको अंजाम देते हुए 5 दोषियों को गिरफ्तार कर लिया है। आपको बता दें कि जानकारी देते हुए एसएसपी बठिंडा अमनीत कौंडल ने बताया कि हरप्रीत की कौर की शादी आकाशदीप से 4 साल पहले करवाई गई थी। 27 सितंबर को हरप्रीत जब अपने पति के साथ अपनी मासी से मिलने जा रही थी, तभी शाम को 2 पर जो है बाइक पर सवार 4 व्यक्तियों ने उन पर हमला कर दिया और आकाशदीप तलवार से सिर पर हमला कर दिया, जिस कारण आकाशदीप के मौके पर ही मौत हो गई। और घटना की सूचना मिली पुलिस को, पुलिस घटनास्थल पर पहुंची और सीआईए की टीम ने मौके से आरोपियों को धर दबोचा। दोषियों को माननीय अदालत में पेश करके हिरासत में लिया जाएगा। इस मामले में अहम खुलासा होने की संभावना है।
तो देखिए तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, जहां पर आपको बताते चले ये मौत का मामला सामने आया है, जिसमें अब पुलिस ने देखिए गुत्थी सुलझाते हुए तस्दीक करने की पूरी कोशिश कर रही है। और इसी के साथ साथ आपको बताते चले जहां पर लव मैरिज का ये पूरा मामला बताया जा रहा है, जिसमें आपको बता दें कि लव मैरिज से नाराज भाई ने इस घटना को अंजाम दिया है। और आपको बताते चले कि ये पूरा मामला बठिंडा से बता रहे, जहां पर जीजा को मौत के घाट उतार दिया गया है। जो भाई है वो लगातार खफा चल रहा था और इस वजह से उसने अपने ही जीजा को मौत के घाट उतार दिया। हालांकि पुलिस ने आरोपी को धर दबोचा है। फिलहाल ये पूरा मामला आपको बता रहे हैं, जहां प्रेम संबंध का ये मामला बताया जा रहा है, जहां पर जो भाई था वो अपनी बहन से नाराज था और इसकी नाराजगी इस कदर बढ़ी कि उसने अपने ही जीजा को मौत के घाट उतार दिया। फिलहाल ये तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं।
22 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਜੀ ਸਾਨੂੰ ਰਿਪੋਰਟ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਸੰਗਤ ਥਾਣੇ ਦੇ ਏਰੀਆ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਪਿੰਡ ਹੈਗਾ, ਸੌਰੀ ਮੈਨੂੰ ਪਿੰਡ ਦਾ ਨਾਮ ਭੁੱਲ ਗਿਆ, ਕੋਟ ਗੁਰੂ, ਹਾਂਜੀ, ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਹਸਬੈਂਡ ਵਾਈਫ ਬਾਈਕ ਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਤੇ ਰਸਤੇ 'ਚ ਦੋ ਬਾਈਕਸ ਤੇ ਚਾਰ ਨੌਜਵਾਨ ਆਏ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਲੜਕਾ ਸੀਗਾ ਬਾਈਕ ਚਲਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਤਲਵਾਰਾਂ ਨਾਲ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਨਲਕੇ ਦੀ ਹੱਥੀ ਹੁੰਦੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹਥਿਆਰਾਂ ਨਾਲ ਉਹਦੇ ਤੇ ਇੱਕ ਵਨ ਆਫ the accused ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਥੱਲੇ ਸੁੱਟ ਲਿਆ ਤੇ ਬਾਕੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਅਟੈਕ ਕੀਤਾ ਤੇ ਕਿਉਂਕਿ ਸੱਟਾਂ ਸ਼ਾਰਪ ਸੀਗੀਆਂ ਉਹਦੀ ਮੌਕੇ ਤੇ ਹੀ ਡੈਥ ਹੋ ਗਈ ਸੀ।
और डेराबस्सी पुलिस को एक बड़ी सफलता हाथ लगी है। लॉरेंस बिश्नोई और गोल्डी बराड़ गिरोह के दो बदमाशों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है, जिनकी पहचान लालडू के नीतीश कुमार और निक्कू राणा और डेराबस्सी के गुरकीरत सिंह बेदी के रूप में हुई है। पुलिस ने आरोपियों के पास से 2 पिस्तौल, एक 32 बोर कैलिबर और एक 315 कैलिबर, एक महिंद्रा बोलेरो गाड़ी और 5 जिंदा कारतूस बरामद किया गया है। डीएसपी डेराबस्सी विक्रमजीत सिंह बराड़ ने बताया कि 19 सितंबर 2024 को डेराबस्सी स्थित एक इमिग्रेशन कार्यालय में आरोपियों द्वारा फायरिंग की घटना को अंजाम दिया गया था, जिसमें रंगदारी मांगी गई थी और 3 आरोपियों को पुलिस ने 24 घंटे के अंदर गिरफ्तार कर लिया था। और जब पुलिस ने मामले की जांच की तो पता चला कि इमिग्रेशन मामले में इस्तेमाल किए गए हथियार और अन्य रसद इस गिरोह से जुड़े जमानत पर छूटे गैंगस्टर निक्कू राणा ने मुहैया कराए थे। पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ कई धाराओं में मामला दर्ज कर आगे की कार्रवाई में जुट गई है।
ਅੱਜ ਇਹ ਦੋ ਬੰਦੇ ਅਰੈਸਟ ਕੀਤੇ ਨੇ ਜੀ ਵਿਦ ਰਿਗਾਰਡ ਟੂ ਜਿਹੜਾ 19 ਸਤੰਬਰ ਨੂੰ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਆਫਿਸ 'ਚ ਫਾਇਰਿੰਗ ਹੋਈ ਸੀ, ਉਦੋਂ ਮੋਹਾਲੀ ਪੁਲਿਸ ਨੇ 24 ਘੰਟੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੰਦਰ under the supervision of SSP Shri Deepak Parakh IPS Mohali, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਾਰੀ ਟੀਮਸ ਇਕੱਠੀਆਂ ਕਰਕੇ ਤਿੰਨ ਬੰਦੇ ਅਰੈਸਟ ਕੀਤੇ ਸੀ। ਉਹਨੂੰ ਫਰਦਰ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਨਿਤੇਸ਼ ਉਰਫ ਨਿੱਕੂ ਤੇ ਗੁਰਕੀਰਤ ਸਿੰਘ ਦੋ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਅਰੈਸਟ ਕੀਤਾ। ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਦੋ ਵੈਪਨ ਮਿਲੇ ਨੇ, ਇੱਕ 32 ਬੋਰ ਦਾ, ਇੱਕ 315 ਬੋਰ ਦਾ ਤੇ ਇੱਕ ਬਲੈਰੋ ਵਹੀਕਲ।
और तरनतारन के पास अमृतसर रोड पर अज्ञात बस की चपेट में आने से एक महिला की मौत हो गई। दरअसल कदगील की रहने वाली हरजिंदर कौर नाम की महिला बैटरी वाले ऑटो रिक्शा पर सवार होकर एक निजी जगह पर मजदूरी करने जा रही थी, जिस दौरान यह हादसा हुआ, जिसके बाद महिला को स्थानीय लोगों की मदद से तरनतारन सिविल अस्पताल ले जाते समय रास्ते में ही उसने दम तोड़ दिया। उधर थाना सिटी पुलिस के ड्यूटी अफसर गुरदीप सिंह पुलिस बल के साथ मौके पर पहुंचे और शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल में दाखिल करवाया। साथ ही परिवार के बयान पर मामला दर्ज कर लिया गया। फिलहाल पुलिस रिक्शा बैटरी होल्डर की तलाश कर रही है। तो देखिए तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं तरन तारन से, जहां पर आपको बता दें ये घटना घटी है। एक महिला के मौत का मामला सामने आ रहा है, जहां पर आपको बताते चले कि महिला एक बैटरी रिक्शा से जा रही थी, जिस दौरान ये मामला आया सामने, जहां परिवार आप देखिए इस पर मामला भी दर्ज करा लिया है। हालांकि बस की चपेट में देखिए महिला की मौत हो गई है, उसे अस्पताल ले जाया गया, लेकिन अस्पताल जाने से पहले ही उसने दम तोड़ दिया। तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं तरन तारन से, जहां पर एक महिला ई रिक्शा पर सवार होकर जा रही थी, सामने से बस आई, बस ने टक्कर मार दिया, महिला को जो है अस्पताल में ले जाया गया, लेकिन अस्पताल जाते वक्त ही महिला ने दम तोड़ दिया। हालांकि परिवार ने इस पर मामला दर्ज कराया है और इसी के साथ साथ अब पुलिस इसमें आगे की कार्रवाई में जुटी हुई है। फिलहाल आपको बता दें कि महिला की मौत के बाद से परिजनों का रो रोकर बुरा हाल है, परिवार में मातम छाया हुआ। फिलहाल ये तस्वीरें तरन तारन से बता रहे हैं, जहां की बस की चपेट में एक महिला की मौत हो गई है।
ਕੋਈ ਹਰਜਿੰਦਰ ਕੌਰ ਪਤਨੀ ਸੁਖਦੇਵ ਸਿੰਘ ਵਾਸੀ ਕਾਦਗਲ ਦਾ ਬੱਸ ਦੀ ਫੇਟ ਵੱਜਣ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੋ ਗਿਆ ਵਾ। ਇਹ ਝਬਾਲ ਚੌਕ ਤੋਂ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਚੁਪਹਿਰਾ ਸਾਹਿਬ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਤੇ ਹਰਜਿੰਦਰ ਕੌਰ ਨੇ ਉਤਰਨਾ ਸੀ ਪ੍ਰੀਤਮ ਗਾਰਡਨ ਦੇ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਸੀ। ਉੱਥੇ ਜਦੋਂ ਸਾਹਮਣੇ ਗਏ ਆ ਤੇ ਮਗਰੋਂ ਬੱਸ ਨੇ ਫੇਟ ਮਾਰੀ ਆ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਹਰਜਿੰਦਰ ਕੌਰ ਦੀ ਮੌਕੇ ਤੇ ਮੌਤ ਹੋ ਗਈ ਆ ਤੇ ਕੁਝ ਇੱਕ ਦੋ ਸਵਾਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਾਮੂਲੀ ਸੱਟ ਲੱਗੀ।
अब ब्लॉक खेड़ा के अधीन पड़ते गांव टिम्बरपुर में समूह नगर निवासियों की तरफ से फिर से दोबारा सर्वसम्मति के साथ पंचायत चुनी गई है, जिसको बधाई देने के लिए विशेष तौर पर फतेहगढ़ साहिब हलका के इंचार्ज और विधायक गुरप्रीत सिंह जीपी विशेष तौर पर मौजूद रहे। पत्रकारों के साथ बातचीत करते हुए सरदार गुरप्रीत सिंह जीपी ने समूह नगर वासियों और नई चुनी हुई पंचायत को बधाई दी और कहा कि गांव टिम्बरपुर के नगर निवासियों से यही उदाहरण लेकर पूरे पंजाब के अंदर ही सर्वसम्मति के साथ ही पंचायत बनानी चाहिए।
ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਉਪਰਾਲਾ ਹੈ। ਸਾਡੀ ਭੈਣ ਹਰਿੰਦਰ ਕੌਰ ਜੀ, ਪਤਨੀ ਗੁਰਬੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਚਾਹੇ ਕਰੋਨਾ ਕਾਲ ਹੋਵੇ, ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਪਿੰਡ ਦੇ ਹੋਰ ਗਰੀਬ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਫੀਸ ਭਰਨੀ ਹੈ ਜਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਸਮਾਜ 'ਚ, ਤੇ ਉਹ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਗੁਰਬੀਰ ਜੀ ਨੇ ਉਪਰਾਲਾ ਕੀਤਾ। ਅੱਜ ਉਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਵੇਖ ਕੇ ਪਿੱਛੇ 5 ਸਾਲ ਤੋਂ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਫਤਿਹਗੜ੍ਹ ਸਾਹਿਬ ਸੇਵਾ ਹੋਵੇ, ਚਾਹੇ ਕਿਸਾਨ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਚੱਲਣਾ ਹੋਵੇ, ਤੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਸੰਘਰਸ਼ ਗੁਰਬੀਰ ਜੀ ਨੇ ਕੀਤਾ। ਅੱਜ ਪਿੰਡ ਵਾਸੀਆਂ ਨੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਸਾਡੀ ਭੈਣ ਹਰਿੰਦਰ ਕੌਰ ਨੂੰ ਸਰਪੰਚ ਬਣਾਇਆ। ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਉਪਰਾਲਾ ਜੋ ਇਸ ਪਿੰਡ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤਾ, ਮੇਰੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤਾਂ ਕਿ ਇਹ ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨੇ ਪੈਸੇ ਨਾ ਵੇਸਟ ਹੋਣ, ਪੈਸੇ ਨਾ ਲੱਗਣ। ਇੱਕ ਬੜੀ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਪਿੰਡ ਦਾ ਸਰਪੰਚ ਚੁਣੀਏ।
वहीं डेरा बाबा नानक का गांव हरदोर कला पंजाब का पहला ऐसा गांव बन गया है जिसमें बीजेपी के आत्मा सिंह ने सरपंची हासिल करने के लिए अब तक की सबसे बड़ी बोली लगाकर पंजाब का रिकॉर्ड कायम कर लिया है। हरदोरवाल की तीन पार्टियों ने यह दावा किया कि जो अधिक बोली लगाएगा वो गांव का सरपंच होगा। बोली लगाने वालों में बीजेपी नेता आत्मा सिंह, जसविंदर सिंह बेदी और निर्वैर सिंह शामिल है। आपको बता दें, बोली लगाने के लिए गांव के गुरुद्वारा साहिब में घोषणा की गई, लेकिन आम आदमी पार्टी, कांग्रेस और अकाली दल का कोई भी प्रतिनिधि बोली लगाने के लिए आगे नहीं आया। तो देखिए तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, जहां पर ये तस्वीर जो बता रहे गुरदासपुर से है, जहां पर अब सरपंच के लिए बोली लगाई गई है। बीजेपी के आत्मा सिंह को सरपंच बनाया गया। हालांकि अन्य पार्टी का अगर हम जिक्र कर ले, कांग्रेस पार्टी, इनेलो पार्टी या फिर अन्य पार्टियों का जिक्र कर ले, आम आदमी पार्टी का जिक्र कर ले, तो कोई किसी भी पार्टी ने बोली नहीं लगाई है। बीजेपी ने बोली लगाई और जिसके बाद से बीजेपी का सरपंच चुन लिया गया है। फिलहाल ये तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं गुरदासपुर से, जहां पर बीजेपी का सरपंच चुना गया है। बीजेपी सरपंच जो है आत्मा सिंह बने हुए हैं और इस बीच ये तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। और एक तरह से ये भी कहा जा रहा है कि ये अब तक की सबसे बड़ी बोली लगी है, जहां पर बीजेपी के आत्मा सिंह सरपंच बने हैं। फिलहाल आपको बताते चले कि जब सरपंच की बोली लग रही थी अन्य पार्टियों ने कोई भागीदारी नहीं निभाई। बात कर लेते हैं कांग्रेस पार्टी की, आम आदमी पार्टी की या फिर अन्य पार्टियों ने कोई दिलचस्पी नहीं दिखाई और इसी के साथ साथ किसी भी पार्टी ने हिस्सा नहीं लिया। लेकिन इस बीच बीजेपी ने ये बोली लगाई है और ये अब तक की सबसे बड़ी बोली बताई जा रही है, जहां पर बीजेपी के सरपंच बने हैं। बीजेपी पार्टी के सरपंच को चुन लिया गया। आत्मा सिंह बीजेपी पार्टी से सरपंच बने हुए हैं। फिलहाल ये सबसे बड़ी बोली अब तक की मानी जा रही है। और फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। दीजिए इजाजत, नमस्कार।